वेलकम दोस्तों, वापस हम Political Science को पकड़ रहे हैं और इस बार हम लग के पढ़ेंगे, ठीक है। एग्जाम्स डिले हो गए हैं मगर हमें ढील नहीं बरतनी है बिल्कुल भी। एग्जाम्स अभी नहीं हो रहे हैं तो क्या हुआ, कभी ना कभी तो होंगे ही ना। तो आज हम वापस आए हैं Political Science पे। अभी हम बुक चेंज कर रहे हैं, ठीक है। अभी M P S C zero zero one मतलब India and the world, second year political science IGNOU. अभी हम इसको आगे पढ़ रहे हैं। Evolution of India's world view, ये इंट्रोडक्टरी चैप्टर है, ठीक है। <clears throat> सो, थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं पहले। Traditionally India's foreign policy is based on these aspects. India की फॉरेन पॉलिसी को हम पढ़ना चाह रहे हैं इस चैप्टर में, और तो हम क्या पढ़ेंगे कि ट्रेडिशनली India की जो फॉरेनपॉलिसी है वो इन एस्पेक्ट्स पे बेस्ड रही है। First of all positive aspect of peace, ठीक है। नेगेटिव एस्पेक्ट नहीं, नेगेटिव एस्पेक्ट होता है कि जस्ट एब्सेंस ऑफ वायलेंस, कि युद्ध या लड़ाई नहीं हो रही। पॉजिटिव एस्पेक्ट ये होता है कि ना केवल युद्ध बंद हो रखा है, ना, ना केवल वायलेंस नहीं हो रहा, बल्कि लोग आपस में जुड़ रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रह रहे हैं। और ये रही है हमेशा से India की फॉरेनपॉलिसी, बल्कि traditional टाइम से, ठीक है, मॉडर्न India की बात नहीं कर रहे, traditional टाइम से India की यही फॉरेनपॉलिसी रही है। इसके अलावा a larger degree of cooperation among nations, वही बात कि आपस में शांति रहे और आपस में सबका, सारे देशों का कोऑपरेशन रहे, ये रहा है India का बिलीफ हमेशा से। Next up, traditional values are socially accepted in India which are based on ancient institutions and customs. अब दोस्तों हमारे जो एशियन कल्चर्स हैं उसमें हम सबको पता है कि traditional वैल्यूज़ की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। चाहे आप, अ, अरब कल्चर की बात करें, चाहे आप हमारे साउथ इंड-, साउथ एशिया के कल्चर्स की बात करें, चाहे आप ईस्ट एशिया, जापानीज़ और चाइनीज़ और जितने भी कल्चर्स हैं वगैरह वगैरह, आप उनकी बात करें, किसी की भी एशियन कल्चर की बात करें, traditional वैल्यूज़ की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जगह रही है, ठीक है। बट India है, India जो है ना, वहाँ पर एंशिएंट इंस्टीट्यूशंस और कस्टम्स हैं वो बहुत ज़्यादा प्रिवेल करते हैं, आज भी सोशली एक्सेप्टेड होते हैं। फॉर एग्जांपल, शादी के बाद भी अपने पेरेंट्स के साथ रहना, मैं बात लड़कों की कर रहा हूँ ऑब्वियसली। जॉइंट फैमिली जो है आज के टाइम में थोड़ा कम देखने को मिलती है, बट अब से लगभग तीस पैंतीस साल पहले, ज़्यादा पुरानी बात भी नहीं है, आज़ादी के कई साल बाद तक जॉइंट फैमिली देखना बहुत आम बात होती थी। तो ये जो है ना, ये सारी की सारी चीज़ें ये एंशिएंट इंस्टीट्यूशंस और एंशिएंट कस्टम्स पे बेस्ड है। शादी आज भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है हमारी सोसाइटी में। Sources of these traditional ancient values are scriptural text like the Vedas, Veda हमारे धर्मशास्त्र, बुद्धिस्ट और जैन, अ, जो रिलीजन है उनके text, the great epics of Ramayana and Mahabharata. Ramayana और महाभारत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। traditional वैल्यूज जो है उसके सोर्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन से हैं? रामायण और महाभारत, ठीक है। द पुराण, लेजेंड्स वगैरह वगैरह, ये सारे के सारे हमारे traditional एंशिएंट वैल्यूज़ के जो सोर्स हैं। वेद, धर्मशास्त्र, बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट, रामायण, महाभारत, पुराण और कथा कहानियाँ, legends. Epics are more popular and important than other scriptures and law books. Okay, देखो, अगर आपको किसी को कोई चीज़ समझानी हो ना तो आप उसको कहानी के फॉर्म में समझाओगे या आप उसको थोड़ा सा किस्सा सा बनाकर उसका सुनाओगे तो लोगों को ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, वो ज़्यादा समझ में आएगा और ऑब्वियसली ज़्यादा इंटरेस्टिंग और ज़्यादा समझ में आएगा तो फिर वो ज़्यादा पॉपुलर होगा। शायद यही कारण है कि रामायण और महाभारत बाकी जो टेक्स्ट है उनके कंपैरिजन में ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक? Epics are more popular. Traditional sources of values covered aspects of human life such as spiritual, social, economic and political. Ancient Indians believed that all aspects of life are interdependent. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब अगर आप भगवत गीता को भी उठाएंगे तो उसमें भी जो एक तरफ तो ज्ञान योग है, ठीक है, ज्ञान योग, एक तरफ है ज्ञान योग और दूसरी तरफ है कर्म योग, दोनों की बात साथ साथ में की हुई है। भगवत गीता जो है ना, एक बहुत ज़्यादा one of the most complete text in human history, Bhagavad Gita, Shrimad Bhagavad Gita, क्योंकि उसमें सन्यासी की भी बात की हुई है, उसमें वॉरियर की भी बात की हुई है, उसमें एक शादीशुदा इंसान की जो लाइफ में जो ज़रूरत होती है उसकी भी बात की हुई है, हर चीज़ के बारे में बात की है, पर्सनल लेवल पे इंसान की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं अपने खुद के लिए उसकी भी बात की हुई है, और सोशल लेवल पे सोसाइटी के लिए इंसान के क्या ऑब्लिगेशंस होते हैं उसकी भी बात की हुई है। तो इसी तरीके के traditional सोर्सेज ऑफ वैल्यूज़ जो हैं वो हर एक एस्पेक्ट को, स्पिरिचुअल भी, सोशल भी, इकोनॉमिक भी और पॉलिटिकल भी, हर एक एस्पेक्ट को कवर करते हैं। Nature of traditional values and themes. Nature क्या है इन traditional वैल्यूज और थीम्स का? First of all, preference for the middle way, बीच का रास्ता निकालने पे फोकस किया जाता है। Indian culture has always rejected extremes, जो अति है किसी भी चीज़ की उसको रिजेक्ट किया है इंडियन कल्चर्स ने। अ संस्कृत सेइंग, जो संस्कृत में एक ये कहावत ये भी है, अति सर्वत्र वर्जयेत, मतलब is an evidence of this belief, कि मतलब कभी भी किसी चीज़ की अति नहीं होनी चाहिए। ये बेसिकली इस संस्कृत की जो सेइंग है इसका फोकस रहा है। और हमारे चार कौन-कौन से गोल्स रहे हैं? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। वाइल धर्म एंड मोक्ष, धर्म और जो मोक्ष है आर गिवन प्राइम इंपॉर्टेंस, इनको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है कि भाई इंसान को अपना धर्म पूरा करना चाहिए और मोक्ष की प्राप्ति करनी चाहिए। उसके साथ ही worldly pleasures of earth and काम are not ignored. Worldly pleasure जो अर्थ का है, अर्थ मतलब मनी, और काम, काम मतलब इच्छाएं, जो हमारी इच्छाएं होती हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंटली सेक्सुअल जो डिज़ायर है हमारा सेक्स का, उसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया गया है, क्योंकि हम चाहे कितना भी इग्नोर करना चाहें उसको इग्नोर कर नहीं सकते, हमारी सच्चाई है ये। Alright, it becomes evident when we see works like Vatsyayan's Kamasutra, sculptures of Khajuraho etcetera. Kamasutra जो है वात्सायन ने लिखी थी, उसके साथ ही जो खजुराहो की जो मूर्तियां हैं उनको देख के हमें समझ में आता है कि जो हमारी एंशिएंट इंडियन सोसाइटी थी वो बहुत ज़्यादा सेक्स पॉजिटिव थी। Not only traditional Hindu ideas but also ideas of Buddha denounced extremes. जो बुद्ध हिंदुओं के अलावा जो बुद्धिस्ट आइडियाज़ थे उन्होंने भी एक्सट्रीम्स को डिनाउंस किया है, उनको इग्नोर किया है। Probably this is the reason why Indian secular democracy has survived.
Despite of the fact that India is one of the most diverse countries in the world, शायद यही कारण है कि जो India की जो सेक्युलर डेमोक्रेसी है वो इतने डेकेड्स के, इतने दशकों के बाद भी टिकी हुई है, जमी हुई है। भारत में आपको हर रिलीजन, हर रेस देखने को मिलेगी। India में थर्ड जेंडर को भी रिकॉग्नाइज किया गया है। बल्कि मैं तो कहूँगा कि हमें थर्ड जेंडर के लिए चीज़ें इंप्रूव करने के लिए, उनकी लाइफ आसान बनाने के लिए और काम करना चाहिए। इसका मतलब ये है कि most one of the most diverse countries in the world जो India है, वहाँ पर भी लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। कैसे रहते हैं? जो हमारी traditional वैल्यूज़ है ना, जो आपस में अनेकता में एकता वाली, उसी की वजह से। Indian policy denounced conflicts and called for cooperation among nations, which is an image that can be seen in today's globalization. किस चीज़ की बात हो रही है? नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की बात हो रही है, स्टार्टेड बाय जवाहर जवाहरलाल नेहरू। ये क्या है, एक क्विक रिकैप ले लेते हैं। इधर थे यूएस, इधर थे यूएसएसआर, ठीक है, कैपिटलिस्ट वर्सेस कम्युनिस्ट। पूरी दुनिया इन दो हिस्सों में बट गई थी कोल्ड वॉर के टाइम पर। उस टाइम पर क्या हुआ, जवाहरलाल नेहरू खड़े हुए, इन्होंने कहा कि भाई बड़े बड़े देश हैं, ताकतवर देश हैं, अपने फ़ायदे के लिए हमें लड़ाते रहेंगे, हमारा कुछ भला नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल है पाकिस्तान, यूएसएसआर के खिलाफ गया, यूएस के साथ मिलके कोल्ड वॉर में। क्या हुआ, वो अपना काम हुआ, इनका काम हुआ, ये चले गए, इनका काम हुआ, ये चले गए, पाकिस्तान रह गया एक्सट्रीमिस्ट के साथ में, ठीक है, जो कि बाद में तालिबान बन गए। ऑलराइट, तो क्या हुआ, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है ये स्टार्ट किया। इस चीज़ को भी देखा जा सकता है, इस चीज़ में भी देखा जा सकता है क्या कि India की हमेशा से पॉलिसी रही है कॉन्फ्लिक्ट्स को और कोऑपरेशन, कॉन्फ्लिक्ट्स को डिनाउंस करने की और कोऑपरेशन पे फोकस करने की। और ये चीज़ हमें आज के देश में, आज की दुनिया में ग्लोबलाइजेशन में देखने को मिलती है। ग्लोबलाइजेशन बेसिकली है क्या, सारे देश साथ में मिलकर रहें, साथ में मिलकर बिजनेस करें और एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट हो, एक दूसरे के भले के लिए काम करें, एक दूसरे को फ़ायदा दें, ठीक है। नेक्स्ट है टॉलरेंस। India की जो बेसिक वैल्यू रही है, मूल जो India का, India की जो वैल्यू रही है वो ये है टॉलरेंस। वदे वदे जयते तत्व सिद्धि, meaning enlightenment is achieved through debate. Debate बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। अगर आप कहते हो कि आपका देश लोकतंत्र है तो डिबेट, वाद संवाद बहुत ज़रूरी है। एक इंसान खड़ा होकर बोल दे कि ये सही है, ये गलत है, वो देश लोकतंत्र नहीं होता फिर, ठीक है। In an is an old Indian saying, क्या है ओल्ड इंडियन सेइंग? वदे वदे जयते तत्व सिद्धि। Even in Mahabharat the idea of karma is deemed noble and it was said that everyone should fulfil their duty. There is no attempt to claim a moral high ground. Mahabharat में भी मॉरल हाई ग्राउंड क्लेम करने की कोशिश नहीं की गई। हाँ, ज्ञान योग और कर्म योग दोनों को बराबर बताया गया, बट स्टिल कर्म योग को थोड़ा सा ऊपर बताया गया। ये बात कहा, कहा गया था महाभारत में कि ज्ञान योग हो या कर्म योग हो, दोनों ही मोक्ष की तरफ आपको ले जाएंगे, बट स्टिल कर्म योग को थोड़ा सा सुपीरियर बताया गया।
जो भगवान श्री कृष्ण थे उन्होंने अर्जुन को भी यही समझाया था कि जो तुम्हारे सामने तुमसे लड़ रहे हैं वो भी अपना कर्म कर रहे हैं, तुम भी अपना कर्म करो। उन्होंने कहा तुम अपना काम करो चुपचाप। Tolerance has always been a part of Indian history. That is why India always opened doors to refugees and merchants. Refugees और मर्चेंट्स के लिए India ने हमेशा से अपने रास्ते खोल के रखे हैं, चाहे वो यूरोपियन हो, चाहे वो ईरान से आए हुए ज़ोरोएस्ट्रियंस यानी कि पारसी रेफ्यूजीज़ हों, चाहे वो चाइना के द्वारा भगाए गए हुए तिब्बतन रेफ्यूजीज़ हों, वो कोई भी हो, India ने हमेशा से अपने रास्ते, अपने दरवाजे रेफ्यूजीज़ के लिए खोल के रखे हैं। Even modern Indian leaders practice tolerance. Example क्या है मॉडर्न इंडियन लीडर्स में टॉलरेंस प्रैक्टिस करने के? Atal Bihari Vajpayee visit to Beijing in June 2003। China हमेशा India के खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश करने की कोशिश करता रहता। इसके बावजूद अटल बिहारी वाजपेयी जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, अब नहीं रहे, बहुत बढ़िया नेता थे ये, इन्होंने जून 2003 में चाइना को विजिट किया, बीजिंग को विजिट किया रिश्ते सुधारने के लिए India और चाइना के बीच में। Trying to make a no war pact with Pakistan repeatedly. No war pact इन्होंने बार बार बनाने की कोशिश की। इनफैक्ट मुझे याद है जो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साथ इनकी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी और मीटिंग के दौरान ही कारगिल जो अटैक उन्होंने पाकिस्तान की आर्मी ने कर दिया था। तो वही है कि इन्होंने कोशिश तो अपनी पूरी की अटल बिहारी वाजपेयी ने, अब वो हैं ही ऐसे तो क्या करें। नेक्स्ट है रियलिस्ट एंड आइडियलिस्ट ट्रेडिशंस। दोनों के फ़र्क को हम जान लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आइडियलिस्ट, ठीक है। Traditionally India has opposed the use of violence as a primary option. Even Kautilya advocated the positivist approach. अब आपको इंडियन foreignpolicy में हमेशा से क्या-क्या, कहाँ कहाँ आपको idealism देखने को मिलती है, कहाँ कहाँ आपको realism देखने को मिलती है, हम बात करने वाले हैं। अभी कर रहे हैं आइडियलिस्ट की। India में कौटिल्य जैसे बहुत ज़्यादा प्रैग्मेटिक जो थिंकर थे, उन्होंने भी पॉजिटिविस्ट अप्रोच की बात की है, सकारात्मक अप्रोच की बात की है। उन्होंने भी ये कहा है कि अगर, अ, शांति रखकर, शांति के थ्रू कोई काम किया जाए तो पहले हमें शांति ही चुननी चाहिए, युद्ध लास्ट ऑप्शन है। इन्होंने भी यही कहा था। इन्होंने भी वायलेंस को एज अ प्राइमरी ऑप्शन, प्राथमिक एक ऑप्शन के रूप में इन्होंने मना करने, मना किया था यूज़ करने से। Panchatantra and Upanishads also echoed this belief that the war should be kept only as last resort. वही पंचतंत्र और उपनिषद में भी यही बात की, कही गई है कि जो वॉर है उसको एक लास्ट रिजॉर्ट, आखिरी ऑप्शन की तरह इस्तेमाल करना चाहिए। बुद्धिस्ट और Jain, Buddhist and Jain are most fervent advocates of non violence. बल्कि ये जो बुद्धिस्ट और जैन, जो बुद्ध धर्म और जैन धर्म है, जिन खंभों पर ये दोनों धर्म खड़े हुए हैं उनमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट खंभ है नॉन वायलेंस, अहिंसा।
Gandhi revolutionise the idea of non violence. Gandhi ji ने नॉन वायलेंस के आइडिया को रिवोल्यूशनाइज किया। ये आइडिया बहुत पुराना है, लेकिन गांधी जी ने इस, इस नॉन वायलेंस के आइडिया को लेकर एक क्रांति ले आए गांधी जी। कैसे? By demonstrating first in South African, South Africa and later in India that it could be used as a weapon. अब गांधी जी पहले इंसान थे ह्यूमन हिस्ट्री में जिन्होंने ये दिखाया कि नॉन वायलेंस को एक वेपन की तरह, एक हथियार की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। कैसे? पहले साउथ अफ्रीका में, फिर India में। इन्होंने अपने सोशो पॉलिटिकल मीन्स को, अपने सोशो पॉलिटिकल एंड्स को मीट करने के लिए नॉन वायलेंस को एक पॉलिटिकल टूल की तरह इस्तेमाल किया। ये काम करने वाले इंसान की हिस्ट्री में गांधी जी पहले इंसान थे। इनको देखते हुए बाद में यूएस में मार्टिन लूथर किंग जूनियर और साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला, इन्होंने इन्हीं का रास्ता अपनाया और नॉन वायलेंस को इस्तेमाल किया पॉलिटिकल गेन्स के लिए, सोशो पॉलिटिकल एंड्स के लिए। ऑलराइट, गांधी जी ने किसके खिलाफ किया था? ब्रिटिश एम्पायर के खिलाफ। नाउ रियलिस्ट अप्रोच जो हमें देखने को मिलती है India की traditional foreignpolicy में। Indian government failed to realise the reality of power during earlier years after independence. अब क्योंकि इंडियंस, इंडियन जो foreignpolicy रही है, इंडियन जो, अ, स्टेट ऑफ माइंड रहा है, वो हमेशा से नॉन वायलेंस को प्रेफर करता है और वॉर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता। बट हम ऐसे हैं, दुनिया ऐसी नहीं है ना। जो आज़ादी के बाद का जो India था ना, India की जो गवर्नमेंट थी, वो इस चीज़ को रियलाइज़ करने में फेल हो गई थी। रियलिटी ऑफ पावर बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये, रियलिटी ऑफ पावर। असली पावर क्या होती है। Alright, after defeat from China in 1962, even Nehru agreed that India focused too much on poverty and illiteracy and not enough on defence requirements. China के हाथों जो हार झेलने के बाद 1962 में नेहरू जी जो उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने भी अग्री किया, उन्हों-, उन्होंने भी ये बात मानी कि India ने लोगों को शिक्षा देने पर और लोगों की गरीबी दूर हटाने पर ज़्यादा ध्यान दिया और डिफेंस रिक्वायरमेंट्स पे, अपने जो देश की जो रक्षा है, राष्ट्र रक्षा पर उन्होंने कम ध्यान दिया। हाँ, हमसे ये गलती हो गई। After that India's world view became less doctrinaire and more realistic. उसके बाद India जो है वो रियलिस्टिक हो गया। India बेसिकली डिफेंस पे ज़्यादा इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया और India ने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पे भी फोकस करना स्टार्ट किया। 1964 या 66 में चाइना के पास न्यूक्लियर वेपन्स आ चुके थे, तो एक सीरियस थ्रेट, एक्चुअल थ्रेट हमारे दरवाजे पर पहुंच चुकी थी। ठीक है, रियलिटी ऑफ पावर बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। ये जो टर्म्स है ना, कुछ एक टर्म्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट, यही आपको नंबर दिलाती हैं। ठीक है, एग्जाम में लिखना इनको, अंडरलाइन करके आना, ब्लैक पेन से लिखना, कोटेशंस में डालना, यही टर्म्स आपको एक्स्ट्रा मार्क्स दिलाती हैं। ऑलराइट, ठीक है, आगे और भी है थोड़ा चैप्टर ये, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।